Hello everyone, welcome back to the channel. I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। Good morning all of you. और मैं आ गई हूँ अपनी एज़ यूजुअल ड्यूटी पे। तो यहाँ मैंने गोभी और आलू की सब्ज़ी बना रही हूँ। तो ये सब्ज़ी बनाऊँगी सबके लिए टिफ़िन में और साथ में अपने लिए भी बना लूँगी, तो मेरे इसी से हो जाएगा लंच। और बाद में थोड़ा बहुत जो भी मैं खाना बनाऊँगी तो वो सारी चीज़ें मिला जुला करके हो जाएगा थोड़ा बहुत। बस यहाँ पे ऑयल लिया है पैन में और बस यहाँ थोड़ा सॉल्ट ऐड कर दिया और गोभी डाल दी है मैंने वॉश करके। तुरंत वॉश करके डालो ना तो क्या होता है कि तेल थोड़ा चटकने लगता है ज़्यादा, इस वजह से मैं इसमें थोड़ा सा सॉल्ट ऐड कर दी कर देती हूँ तो बहुत ईजीली फ्राई हो जाता है। और बस गोभी को मैं फ्राई कर लूँगी। इसके बाद मैंने जो आलू कट करके रखे ना पानी में, फिर वो करूँगी फ्राई। और उसके पहले पहले सबसे पहले मैं आटे का डो तैयार कर लूँगी। और बस इसे फिर जब तक ये सेट होता रहेगा इसे एक कंटेनर में शिफ्ट कर दूँगी और हैंड टू हैंड इसके बर्तन को भी वॉश करके रख दूँगी। थोड़ा थोड़ा अगर इस तरीके से करते जाओ ना तो काम बहुत ईजी हो जाता है और ज़्यादा बर्तन वगैरह भी इकट्ठे नहीं होते। जब मुझे चपाती बनानी होगी तब तक ये डो बिल्कुल तैयार हो जाएगा। और यहाँ पे मैं एक गैस पे दूध चढ़ा दूँगी। तो बस अब थोड़ी देर के बाद मुझे साक्षी को उठाना है, तो बस उसको दूध वगैरह में थोड़ा सा दूध पी कर जाती है, तो बस दूध चढ़ा दिया एक गैस पे। और ये देखिए आलू चढ़ा दिए, ये फ्राई हो रहे हैं और गोभी मैंने निकाल ली है। इसके बाद फिर मैं दोनों को एक साथ फ्राई करूँगी। और उसके पहले मैंने हॉट वाटर और कोल्ड वाटर दोनों ही अच्छे से मिक्स कर कर लिया है और लेमन स्क्वीज़ कर लिया और साथ में डालूँगी सिनेमन पाउडर डालूँगी। और बस दोनों को ही मैंने बहुत अच्छे से मिक्स कर लिया है। और इस तरीके का ड्रिंक वगैरह सुबह पी लो ना तो काफ़ी अंदर से अच्छा फील होता है और लाइट भी फील होता है। तो मैं कुछ ना कुछ इस तरीके से लेती रहती हूँ, बहुत रेगुलर तो नहीं लेती हूँ, हाँ वीक में फाइव डेज़ कभी फोर डेज़, मतलब अलग अलग ड्रिंक लेती हूँ तो काफ़ी अच्छा फील होता है। तो फ़िलहाल आज का मेरा ड्रिंक ये लेमन विथ सिनेमन पाउडर है। और बस मैंने इसे रख दिया है। उसके पहले अभी थोड़ा ये पानी ज़्यादा गर्म लग रहा था तो मुझे मैंने सोचा कि जब तक मैं थोड़ा बहुत और भी काम कर लेती हूँ तो अभी गोभी और आलू फ्राई हो गए हैं। और उसके पहले मैं मैंने ये टमाटर कट कर लिया है, तो बस मैंने सोचा पहले इसको चढ़ा देती हूँ। टमाटर वगैरह डाल करके, मसाला डाल करके, सिम करके ये बनती रहेगी और उधर मैं अपना पानी बाद में पी लूँगी धीरे धीरे करके एंजॉय करती हुई। तो बस ये टमाटर मैंने कट करके डाल दिया। इसमें मैंने जीरा वगैरह या राई वगैरह कुछ भी ऐड नहीं किया, डायरेक्ट ही टमाटर डाला है, हरी मिर्च डाल दी है साथ में और बेसिक से मसाले डाल दिए, धनिया मिर्ची हल्दी और थोड़ा सा अमचूर पाउडर, थोड़ा सा पाव भाजी मसाला। और इसी के साथ ये सब्ज़ी बहुत टेस्टी बनती है। और बाद में मैंने ऐड कर दिए जो फ्राई आलू और गोभी थे ना वो ऐड कर दिए। बस ये सिंपल बनती रहेगी। और थोड़ी सी सब्ज़ी मैंने हैत्विक के लिए बनाई है जिसमें बिल्कुल भी मिर्ची वगैरह नहीं है, तो उसके स्कूल के लिए हो जाएगी। तो घर में तो हल्की फुल्की मिर्ची मैं डाल करके खिलाती हूँ, लेकिन जब मुझे स्कूल में देना होता है ना तो मैं बिल्कुल भी ऐड नहीं करती हूँ, क्योंकि अदरवाइज़ वो खाता ही नहीं है बिल्कुल भी।
तो बस सब्ज़ी मैंने बना दी हैत्विक की और साथ ही साथ उसके स्कूल वाले बॉक्स में भी मैंने फिल करके रख दिया है और यहाँ सब्ज़ी हो गई है ऑलमोस्ट तैयार। अभी इसे मैं पाँच दस मिनट और भी बनाऊँगी। उसके पहले मैंने कोरिएंडर लीव्स वगैरह कट करके रखी थी तो वो ऐड कर दिया है और अपना मैं पानी भी पी रही हूँ साथ ही साथ और यहाँ पे तवा चढ़ा दिया जब तक तवा गर्म हो रहा है तो मैं अपना पानी पी रही हूँ और उसके बाद फिर मैं साक्षी को भी उठा दूँगी। तो बस यहाँ पे सब्ज़ी बन गई है और ये मैंने दाल भिगो दी थी, मसूर दाल, मूंग दाल। तो बस मैंने इसमें थोड़ा पानी ऐड कर दिया, टमाटर ऐड कर दिया, हल्दी और नमक ऐड कर दिया, गर्म पानी ऐड किया है। और बस दाल को भी मैं ना अभी नहीं बॉईल करूँगी, बस ये सारी चीज़ें मैंने ऐड कर दी है और कुछ देर के बाद मैं इसमें लगाऊँगी प्रेशर मतलब जब मुझे बनाना होगा ना, इसमें बॉईल करना होगा, उस टाइम मैं करूँगी। तो इससे क्या होता है, दाल भी बहुत अच्छे से भींग जाती है, अच्छे से वॉश करके डाल दीजिए और जब भी आपको बनाना हो तो फिर आप गैस ऑन कर दीजिए और दाल पक जाती है। और बस मैंने दूध जो बॉईल किया था वो हाफ़ कप साक्षी के लिए निकाल दिया है। बोल रही थी कि मुझे थोड़ा ही दूध पीना है क्योंकि वो फिर कहती है कि मुझे हैवी होने लगता है। तो दूध थोड़ा हाफ़ कप जितना पी लेता है ना बच्चा तो फिर भी एक ये रहता है कि हाँ कुछ तो पेट में गया बच्चों के। और थोड़ा बहुत ड्राई नट्स वगैरह होते हैं वो खा लेती है। तो बस यहाँ पे मैंने सबके लिए कर दिया टिफ़िन पैक। और देखिए थोड़ा सा मैंने इसमें कुकुम्बर भी ऐड कर दिया है। और हैथविक का, साक्षी का और इनकी वाटर बॉटल दोनों में ही हॉट वाटर है और साथ में हस्बैंड का भी टिफ़िन तैयार कर दिया है। और ये बाकी का खाना है जो बन रहा अभी। तो यहाँ पे मैंने दाल को जो मैंने रखा था ना पूरा सेट करके कि हाँ जब मुझे बनानी हो उस टाइम मैं गैस ऑन कर दूँगी। तो दाल भी बन रही है, चावल भी बन रहे हैं, ये हो रहा है दिन का लंच। तो जैसे साक्षी वापस आती ना तो उसे थोड़ी सी भूख सी लगती है तो वो खाती है खाना। और बाकी हैथविक है वो खाएगा। और मतलब मेनली लंच है बच्चों का। तो बस साक्षी यहाँ आ गई है तैयार हो करके। और वैसे इसे, वैसे तो ये बिल्कुल अच्छे से तैयार हो जाती है खुद से ही, मुझे हेल्प नहीं करनी पड़ती। लेकिन हाँ इसके ना अभी बाल बहुत लंबे हैं तो मुझे थोड़ी बहुत इसकी हेल्प करनी पड़ती क्योंकि ये चोटी नहीं बना पाती मतलब बना भी लेगी तो इतनी परफेक्ट नहीं बनाती है। तो इस वजह से मुझे थोड़ा सा इसके बालों को और <laughs> शर्ट की कॉलर को देखना पड़ता है, क्योंकि पहन कर आ जाती है बट देखती नहीं है कि हाँ मैंने कभी कैसा पहना है, कभी कॉलर मतलब उल्टा पुल्टा रहता है तो वो मुझे थोड़ा सा देखना पड़ता है, बाकी ऑलमोस्ट तैयार हो जाती है। तो यहाँ सब्ज़ी बन गई है, सबके टिफ़िन भी पैक हो गए हैं तो मैंने सोचा इसको भी खाली कर लेती हूँ पैन को तो इसको कर दिया शिफ्ट और सिंक में हो गए बर्तन थोड़े बहुत तो बस उसे मैं करूँगी बाद में क्लीन और यहाँ पे साक्षी को छोड़ मतलब मैंने छोड़ दिया वो गई ड्राइवर के साथ और स्कूल के लिए और आज मैं रात में बनाऊँगी राजमा। तो इसी टाइम में मतलब डिसाइड कर लेती हूँ कि रात में मुझे क्या बनाना है, उस हिसाब से मैं तैयारी थोड़ी बहुत करके रख देती हूँ। तो फिर क्या होता है, काम बहुत ईजी हो जाता है।
तो खैर अभी क्या सारा लंच वंच मैं बना रही थी, फिर मैंने सोचा मैं ब्रेकफास्ट में क्या बनाऊँ, मुझे समझ में नहीं आ रहा था। तो सोचते सोचते फिर मैंने सोचा कि पोहे बना लेते हैं थोड़े से। तो हैत्विक के लिए भी बिल्कुल प्लेन वाले पोहे बनाए हैं और साक्षी के लिए बनाए हैं, बट उसने बोला कि मैं स्कूल से आ कर के खाऊँगी, तो इस वजह से मैं बना कर के रख दूँगी, जब वो आएगी तो उस टाइम वो खा लेगी। इवनिंग स्नैक्स में बच्चों को थोड़ा सा ऐसे भूख सी लगती है ना, तो वो उस टाइम खाती है। तो यहाँ मैंने मस्टर्ड सीड ऐड किया है और प्याज कट कर लिया, हरी मिर्च ऐड कर दी है और पतले पतले आलू ऐड कर दिए। वैसे तो इसमें टमाटर भी डालती हूँ, बट आज मेरा मन था कि इसमें टमाटर वगैरह कुछ भी नहीं डालूँ, बहुत ही सिंपल वे में बनाने का मन था। और साथ में घी ऐड कर दिया, इससे अपना एक अलग ही टेस्ट आता है। तो हल्दी, नमक और हरी मिर्च बस इसी से ही बनाएंगे। और मैंने सोचा ये बनाना खा लेती हूँ, क्योंकि ये थोड़ा मुझे से ऐसे लगता है कि ख़राब होने वाला है ऊपर से। तो मैंने खोला तो खैर थोड़ा तो खैर ख़राब हो चुका था, फिर मैंने पूरा ही हटा दिया। और बस ये ड्राई फ्रूट्स हैं, तो बस इसको मैंने थोड़े से खा लिए, मुझे भूख सी लग रही थी। और ये देखिए आलू बहुत अच्छे से गल चुके हैं, धुले हुए पोहे हैं, तो वो मैंने ऐड कर दिए इसमें और अच्छे से कर दूँगी मिक्स।
तो पोहे वगैरह बनाने में इतना टाइम तो वैसे भी नहीं लगता है। आलू गल गए, प्याज गल गया, तो बस आप वैसे भी ये मिक्स कर दोगे अच्छे से तो पाँच छः मिनट में आराम से बन जाता है। ऊपर से मैंने धनिया के पत्ते ऐड कर दिए और इसका कलर आप देख सकते हैं कितना खूबसूरत लग रहा है और खाने में ही उतना ही टेस्टी होता है। तो बस ऊपर से मैंने लेमन भी स्क्वीज़ कर दिया है और इस तरीके का ब्रेकफास्ट ना काफ़ी फुलफिलिंग लगता है। तो बस मैंने ये पोहे ले लिए हैं और सबके लिए भी मैंने सर्व कर दिए साथ में। और बस यहाँ पे थोड़े से पोहे मैंने हैत्विक के लिए लिए और दूध लिया है, देखते हैं वो दूध पीता है या नहीं पीता है, अदरवाइज़ मैं पोहे खिला करके स्कूल ले जाऊँगी। तो बस अभी ब्रेकफास्ट वगैरह हो चुका है और मैं निकलूँगी स्कूल के लिए। तो गाइज़ इसी के साथ वीडियो का भी करती हूँ एंड, मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, बाय बाय।